अब्लो एब्लीबन में हेमा हेमा की रसोई में स्वागत है आप सबका दिल से आज देखिए मैंने कितनी अच्छी कोफी बनाई है तो मैंने सुचा है क्यों आपके साथ यह रेसिपी शेयर करूँ इसमें नहीं कोई मैंने क्रीम का इस्तेमाल किया है नहीं कोई बेग क्रीम मनाई है नहीं बहुत क्रीम से 10 रुबर या पाउच से मैंने इतनी अच्छी कोफी में सबसे इजी तरीका तो हम फटावट चलते हैं रसोई में और बनाते हैं कोफी बिल्कुल योनिक तरीका कोफी तो आपने बहुत तरह की पी प्योंगी बट मेरा त बाउर जाल देती हूं और इसमें डाल दूए में तीन चम्माई शुगर रण टो एड ट्री और डाल दूए में फुल क्रीम बाला हाफ लिटर दो दी रेखी खुदा मलाई बाला यह देखी और डाल दूए में थोड़ असा चोको पाउडर और डाल रहे हूं कुछ आइस क्य अइसा सबसे तरीख कोउड कर दितना कौफीट दूश्कर बनती हैं तो बल्कुल कवाने बनाने काौइएन Si Sabha, इसका और लेखी इतम कंटिने नाथ चला है जैसे एक दो मिनिट लिए चला है और फिर रुख जाए और फिर एक बार और तीज वाले पर चला है इसना जाब जो है वह बहुत बढ़िया है तो देखिए हमारी कॉफी बनके हो गई है तैयार यह देखिए देखिए आपको दिख रहा हो कितना ज अब मैं करते हो नेक्स प्रोसेस के तैयारी यह देखिए सर्फ करने का मेरा बिल्कुल यूनिक सा तरीका यह मैंने चैन रुपिछ के ही चौकलेट सीरफ को पाउश लिया है जो की बच्चे बिचारे क्या करेंगे बड़ा बड़ा पैकेट नहीं लेते हैं हम अपने ग्लास में यह दाल देंगे इसमें दखिए कैसे भी डिजाइन बनाकर डाल देंगे देखिए कितनी अच्छी डिजाइन रही है इसमें हम डाल देंगे अपनी कॉफी कि आप देखने कितनी अच्छी हमारी जाग वाली कॉफी बनी एक दम पॉफेक्ट वाली यह देखिए कि यह देखिए हमारा कितनी बड़िया बनी कॉफी और कितना सुन्दा दिख रहे है इसी तरीका इतब बच्चे अकेली जो रहते हैं वह भी कर सकते हैं अब क्या करेंगे हमारा जिसमें जाग आया ऊपर इसको लिए डाल देंगे देखिए ऑसमें डालते हैं कुछ थोड़ा सा चोकलेट के ही चोटी चोटी सी चोटी सी लिंगल शाथा था डिल्कलित है जो दिख लग दाल देखिए बहूत मैं लगने वाली है तैयार है हमारी बहुत ही बढ़िया बिना क्रीम और बेग क्रीम की कॉफी है देखी कितनी अच्छी कोफी बनी नहीं हमने आश्क्रीम रादी नहीं कोई क्रीम रादी तो अब भी इसको जबूर बनाईए पिलाईए और इंजॉय कीजिए सिर्दस रफ़े के पाउच में मैंन अच्छी कोफी बनाईए तेक केर बाबाई